स्वागत है आप सभी का। UPSSSC से नई भर्ती के नोटिफिकेशन को लेकर के बात करेंगे और ये नई भर्ती पीईटी 2022 से आएगी। सबसे पहली भर्ती या तो जूनियर असिस्टेंट की होगी और लगभग जो है 4000 के आसपास पद है, या तो साढ़े तीन हज़ार के आसपास AGTA के पद होंगे। इन दोनों में से किसी भी एक भर्ती का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिलेगा और उसके बाद जो उसमें रह जाएगा उसके बाद उसका नोटिफिकेशन। और इसके बाद तीसरी जो भर्ती होगी जिसका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा वह भर्ती होगी बीडीओ की। हालांकि बीडीओ की पुरानी भर्ती 2018 वाली जिसका भी री एग्जाम कराया जाना है, अभी भी अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं कि कब तक दोबारा उसकी परीक्षा होगी। वर्तमान में UPSSSC आयोग के सचिव सर का पूरा फोकस है कि जितने भी पुरानी भर्तियां, पेंडिंग भर्तियां हैं, उन भर्तियों को सबसे पहले पूरा कराया जाए। तो देखना ये होगा कि कितने नई भर्तियों की विज्ञापन पेट 2022 से आ पाते हैं। नहीं तो फिर आप देखेंगे कि जहां पर अप्रैल मई आया महीना, उसके बाद फिर पेट 2023 की तैयारी में लोग जुड़ जाएंगे। सितंबर अक्टूबर तक उसके पेपर, फिर दिसंबर जनवरी तक रिजल्ट। जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, ये आज के डेली न्यूज़पेपर के माध्यम से खबर दी गई थी कि प्राविधिक सहायक के तीन हज़ार छः, तीन हज़ार चार सौ छत्तीस पद भरे जाएंगे, एक साथ लिए जाएंगे आवेदन। इसमें देखिए जो 906 पद हैं ये ऐसे पद हैं जिस पर पेट की बाध्यता नहीं रहेगी, पीईटी की बाध्यता नहीं रहेगी, यानी इन पदों के लिए कौन आवेदन कर पाएंगे। तो UPSSSC चयन आयोग ग्रुप सी कृषि प्राविधिक सहायक के 3446 पदों पर जल्द भर्तियां करने जा रहा है। इन भर्तियों में पुराने 906 पदों पर पुराने आवेदकों को प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीईटी से छूट देते हुए मौका दिया जाएगा। मतलब पहले भी इस भर्ती का एक भर्ती का नोटिफिकेशन आया था इसी में AGTA के लिए, लेकिन आप देखेंगे भर्ती हो नहीं पाए थे, तो वहाँ पर जो कुछ भी जो भी अभ्यर्थी थे उस समय के आवेदक, उनको पेट से छूट रहेगी, यानी वे भी आवेदन कर पाएंगे। कितनी सीटें हैं उनके लिए? 906 सीटें हैं। आयोग इसके लिए जल्द आवेदन लेने की तैयारी कर रहे हैं। 20 सालों से भटक रहे हैं। लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश ने अक्टूबर 2013 में ग्रुप सी के 6628 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगा था। इसमें कृषि प्राविधिक सहायक के 906 पद भी शामिल थे। तो फिलहाल में उन्हीं पदों पर दोबारा से आवेदन लिए जाएंगे एक साथ, यानी इन 3446 पद में 2540 ऐसे पद हैं जहां पर आपको पेट चाहिए होगा, यानी जो पीईटी 2022 से दिए हुए अभ्यर्थी हैं वे आवेदन कर पाएंगे इन पदों के लिए। शेष जो 906 पद हैं ये उन पुराने अभ्यर्थियों को, आवेदकों को मौका मिलेगा दोबारा से, और उनके लिए पेट की अनिवार्यता नहीं रहेगी। तो उम्मीद करते हैं चीज़ें आपको यहाँ पर समझ में आ गई होंगी। और दोनों ही पदों के लिए एक साथ आवेदन लिए जाएंगे। UPSSSC को कृषि विभाग से प्राविधिक सहायक के रिक्त 3446 पदों पर भर्ती के लिए प्रस्ताव मिला है। इसका मिलान करते हुए रिक्तियों के आधार पर भर्ती के लिए जल्द विज्ञापन निकालने की तैयारी है। आयोग 906 पदों को छोड़कर के शेष 2540 पदों के लिए नए अभ्यर्थियों को मौका देंगे। इसके लिए पीईटी में शामिल होने वालों को ही पात्र माना जाएगा।
तैयारी करते रहें। जब जिस भर्ती के नोटिफिकेशन को लेकर के सूचना मिलेगी, जो भर्ती आप पेट 2022 से आनी होगी, तो आपको समय समय पर जानकारी देते रहेंगे। अभी फ़िलहाल में आयोग में रिजल्ट पर काम चल रहा है और आप सभी को हमने बताया भी था कि computer operator ASO और वन रक्षक forest guard, ये तीन रिजल्ट आपको 20 से 25 फरवरी के आसपास देखने को मिल जाएंगे। और forest guard में तो ऐसा है कि अगले महीने मार्च में या फिर हो सकता है कि अप्रैल के स्टार्टिंग में ही, ज़्यादा संभावना मार्च के लास्ट तक ही फिजिकल भी करा लें, क्योंकि फिर आगे जो है दूसरे भर्तियों पर भी काम किया जाएगा। तो उम्मीद ज़्यादा है कि मार्च में ही वन रक्षक forest guard वाले अभ्यर्थियों को फिजिकल के लिए भी बुलाया जाए जो शॉर्टलिस्ट होते हैं। तो फिजिकल की तैयारी करते रहेंगे। शेष आगे की जो भी ऑथेंटिक सही जानकारी मिलेगी आप सभी को समय समय पर सूचना हमारे चैनल के माध्यम से जानकारी मिलती रहेगी। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक कर दिया करें, शेयर भी आप सभी कर सकते हैं और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।